हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। तो आइए शुरू करते हैं। आज का जो टॉपिक लिखा है उस टॉपिक का नाम है कि what is network topology, यानी कि network topology कैसे कहते हैं। आज हम इसके बारे में जानेंगे कि network topology क्या होती है और network topology किसे कहते हैं। तो इसमें सबसे पहला point, topology is derive from two Greek word topo and logy. यानी क्या कहता है, जो topology है वो दो ग्रीक वर्ड से लिया गया है। पहला कौन, टोपो एंड दूसरा लॉजी। वेयर टोपो मीन्स प्लेस, जहां पे टोपो का मतलब क्या होता है, प्लेस होता है, एंड लॉजी मीन्स स्टडी। कि समझ में आया दोस्तों कि जो topology है वो कहाँ से लिया गया है, ग्रीक वर्ड से लिया गया है, जहां पे टोपो का मतलब अलग होता है और लॉजी का मतलब अलग होता है। टोपो का मतलब क्या होता है, प्लेस होता है, एंड लॉजी का मतलब क्या होता है, study. In computer network a topology is use to explain how a network is physically connected and the logically flow of information in the network. यानी क्या कहता है कि एक topology का यूज इसलिए किया जाता है कि वो क्या कर सके, एक्सप्लेन कर सके कि जो कंप्यूटर का फिजिकली कनेक्टेड नेटवर्क से जब कंप्यूटर को फिजिकली कनेक्ट किया जाता है, क्या किया जाता है दोस्तों, नेटवर्क के थ्रू जब कंप्यूटर को फिजिकली कनेक्ट किया जाता है तो जो उसके अंदर की इंफॉर्मेशन है वो नेटवर्क में कैसे लॉजिकली फ्लो होगी और कैसे की जाएगी। समझ में आया कि सबसे पहले कि topology is derive from two Greek word. Topology कहाँ से लिया गया है, दो ग्रीक वर्ड से लिया गया है, जहां पे टोपो का मतलब प्लेस होता है और लॉजी का मतलब स्टडी होता है। इन कंप्यूटर नेटवर्क, अगर हम कंप्यूटर नेटवर्क की बात करते हैं तो a topology is use to explain how a network is physically connected. कि अगर हम कंप्यूटर की बात करते हैं तो एक जो topology है वो क्या है कि इज यूज टू एक्सप्लेन, कि इसलिए एक topology का जो यूज किया गया है वो किस लिए, एक्सप्लेन करने के लिए कि how a computer is physically connected, कि कंप्यूटर कैसे फिजिकली कनेक्ट हो करके and the logically flow of information in the network, कि कंप्यूटर फिजिकली कनेक्ट हो करके जो नेटवर्क में जो इंफॉर्मेशन का फ्लो है लॉजिकली वो कैसे फ्लो करता है, वो किसके थ्रू हो पाता है पॉसिबल, topology के थ्रू हो सकता है और इसी के थ्रू हो पाता है। Next point, network topology refer to a network configuration that include nodes and connecting lines via sender and receiver. यानी जो network topology है वो क्या करती है, रेफर करती है नेटवर्क कॉन्फ़िगरेशन को। ठीक है दोस्तों, कि जो network topology है वो क्या करती है, नेटवर्क कॉन्फ़िगरेशन को रेफर करती है, दैट इंक्लूड, जिसमें क्या इंक्लूड होता है, नोड्स एंड कनेक्टिंग लाइंस, जिसमें क्या इंक्लूड होता है, नोड्स इंक्लूड होता है और कनेक्टिंग लाइंस इंक्लूड होती हैं। वी आई ए किसके थ्रू, सेंडर के थ्रू और रिसीवर के थ्रू। इट मीन्स क्या होता है, एक network topology में कौन होगा, एक सेंडर होगा और एक रिसीवर होगा। सेंडर का रिसीवर से वायर कनेक्ट होगा और रिसीवर का सेंडर से। ठीक है, next point, network topology designate to a computer networks physically और logical arrangement of device, nodes and link. यानी जो network topology है वो क्या करता है, डेजिग्नेट करता है कि कैसे एक कंप्यूटर का फिजिकल और लॉजिकल अरेंजमेंट, यानी फिजिकल और लॉजिकल अरेंजमेंट की जाए, किसकी, डिवाइस की, नोड्स की एंड लिंक्स की। समझ में आया दोस्तों कि जो network topology है उसको क्या किया गया है, डेजिग्नेट किया गया है टू अ computer network. यानी network topology को कहाँ डेजिग्नेट किया गया है, computer network पे डेजिग्नेट किया गया है, ताकि वो क्या कर सके, फिजिकल और लॉजिकल अरेंजमेंट कर सके, किसकी, डिवाइस की, नोड्स की एंड लिंक्स की। ठीक, next point, in network topology is the arrangement with which computer system और network device are connected to each other. एक जो network topology होती है वो क्या होती है, अरेंजमेंट होती है विद विच कंप्यूटर सिस्टम और network device are connected to each other. It means क्या होता है कि एक computer network topology क्या होती है, एक अरेंजमेंट होती है जिसमें क्या होता है कि कंप्यूटर के सिस्टम हो चाहे network डिवाइस हो, वो क्या किए जा सकते हैं, कनेक्टेड किए जा सकते हैं। समझ में आया कि network topology क्या होता है। एक network topology एक अरेंजमेंट होती है जिसके अंदर क्या कर सकते हैं, कंप्यूटर को, कंप्यूटर सिस्टम को कनेक्ट किया जाता है, नेटवर्क डिवाइसेस को कनेक्ट किया जाता है, किससे, एक दूसरे से। या तो ऐसे कह लो कंप्यूटर डिवाइस को नेटवर्क डिवाइस से कनेक्ट किया जाता है, या तो ऐसे कह लो कि network डिवाइस को कंप्यूटर डिवाइस से कनेक्ट किया जाता है। इट मीन्स कि एक दूसरे से कनेक्ट किया जाता है, किसके अंदर, network topology के अंदर। तो वीडियो आपको कैसी लगी दोस्तों हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। हमारी वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच दोस्तों।